हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं SK VERMA। आज की वीडियो में हम बात करेंगे 9 अगस्त 2020 के करंट अफेयर्स के बारे में और आज का विषय जो है राष्ट्रीय करंट अफेयर्स। आज की वीडियो में हम राष्ट्रीय करंट अफेयर के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही डियर फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपने हमारा app SK गुरुकुलम current affairs Playstore से डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि इस ऐप पर आपको कंप्लीट जानकारी जानकारी मिलेगी। करंट अफेयर्स के बारे में पूर्णतया जानकारी आपको मिलेगी। थ्योरी भी यहाँ मिलेगी, वीडियो भी मिलेगी, प्लस आपको क्विज भी मिलेगी। और साथ ही करंट अफेयर की अलग अलग वैरायटी होगी, जैसे पर्यावरण करंट अफेयर, जैसे आर्थिक करंट अफेयर, राष्ट्रीय करंट अफेयर, अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर, या प्रादेशिक में जैसे Rajasthan current affair, Chhattisgarh current affair, इस तरह से आपको अलग अलग वैरायटी मिलेगी। साथ ही नियुक्तियों के बारे में पूरी जानकारी, नई वैकेंसियों के बारे में भी पूरी जानकारी आपको हमारे app SK गुरुकुलम current affair पर मिलने वाली है। यदि आपको हमारे ऐप का लिंक चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, वहां आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक से डायरेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और जानते हैं 9 अगस्त 2020 के राष्ट्रीय करंट अफेयर के बारे में। तो डियर फ्रेंड्स देखिए, 9 अगस्त 2020 का करंट अफेयर और आज का जो करंट अफेयर है राष्ट्रीय करंट अफेयर है। वीडियो शुरू करने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल SK गुरुकुलम और एक अन्य यूट्यूब चैनल SK VERMA math king subscribe नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ आपको डेली मिलेगा current affairs, daily current affairs, जो कि अलग अलग टॉपिक पर होगा। कभी आपको राष्ट्रीय करंट अफेयर मिलेगा, कभी अंतर्राष्ट्रीय, कभी आर्थिक, कभी पर्यावरण, मतलब किसी भी टाइटल से हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज 9 अगस्त 2020 का करंट अफेयर। जानते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है, हाल ही में 7 अगस्त 2020 को विमान हादसा कहाँ हुआ? आपने टीवी में न्यूज़ में देखा होगा, 7 अगस्त 2020 को शाम को सात बज के चालीस मिनट यानी आठ बजे के करीब एक विमान हादसा होता है। वह विमान हादसा कहाँ चला था, कहाँ हुआ था, ये न्यूज़ काफ़ी चली थी अगर आपने टीवी पर देखी है तो। फर्स्ट ऑप्शन महाराष्ट्र में हुआ था, सेकंड ऑप्शन केरल में हुआ, थर्ड तमिलनाडु में, फोर्थ हरियाणा में। तो यह प्रश्न है। इस प्रश्न का आंसर अगर आपको मालूम है तो कमेंट कर सकते हैं। साथ ही हमारी ये संक्षिप्त रिपोर्ट देखिए, इस रिपोर्ट में आपको इससे संबंधित कुछ बातें पता लगेगी, इस हादसे से संबंधित। केरल के कोझिकोड, कोझिकोड आपने पहले कालीकट का नाम सुना होगा, कालीकट वास्को डी गामा का, वास्को डी गामा सबसे पहले कालीकट में पहुंचा, तो वह कालीकट का वर्तमान में नाम ही कोझिकोड है। मतलब कालीकट बोल दो, कोझिकोड बोल दो, एक ही बात है।
केरल के कोझिकोड एयरपोर्ट पर विमान हादसा, दो हिस्सों में टूटा प्लेन। ये लगभग तीन हिस्सों में ही टूट गया था और पायलट समेत सत्रह लोगों की मौत हो चुकी थी। तो थोड़ा डिटेल से जानते हैं इस हादसे के बारे में। हाल ही में सात अगस्त 2020 को केरल में कोझिकोड एयरपोर्ट पर एयर इंडिया का विमान रनवे पर फिसल जाने के कारण एक बड़ी दुर्घटना का शिकार हुआ। रनवे पर विमान के फिसलने के बाद विमान क्रैश हो गया और दो लगभग तीन हिस्सों में ये टूट गया था। यह उस वक्त की तस्वीर है एक विमान की, किस तरह से ये हादसा हुआ। तो क्योंकि विमान यह आ रहा था, ये दुबई से आके और कोझिकोड में लैंड करने वाला था और बताया जा रहा है कि काफ़ी पानी भरा हुआ था, बरसात हो रही थी केरल के अंदर, कोझिकोड के अंदर। और एक बार इसे लैंड नहीं किया था पायलट ने, सेकंड टर्म में यह लैंड कर रहा था और यह एक बड़ा दुर्घटना हो गई उस वक्त। साथ ही बता देते हैं वंदे भारत मिशन। देखिए वंदे भारत मिशन में क्या हो रहा है, कोविड नाइन्टीन के अंदर वैसे तो देखो विमान बंद है, विमान सेवा सेवाएं बंद है, लेकिन वंदे भारत मिशन के अंतर्गत विदेश में रहने वाले व्यक्तियों को लाया जा रहा है और यह विमान भी दुबई से आ रहा था, खाड़ी से आ रहा था। तो वंदे भारत मिशन के तहत विमान दुबई से आ रहा था। इसमें 190 लोग सवार थे। इस हादसे में कई लोग घायल हुए हो गए हैं। वहीं प्लेन हादसे में दोनों पायलट समेत अब तक मतलब सत्रह लोगों की जान जा चुकी है। यानी जब तक हमने ये न्यूज़ तैयार की है सत्रह लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। टेबल टॉप है कोझिकोड एयरपोर्ट का रनवे और जोखिम भरी होती है लैंडिंग। देखिए टेबल टॉप का मतलब चारों ओर खाई है और खाई के ऊपर इस तरह से ये है रनवे बना हुआ है, मतलब पायलट को ऊपर ही लैंड करा के और ऊपर ही रोकना पड़ता है। लेकिन ये विमान क्या हुआ कि ये यहाँ से आगे तक कंट्रोल आउट ऑफ कंट्रोल होके आगे चला गया और यहाँ गिर जाता है, इसी इसी कारण ये टूट जाता है। डीजीसीए के मुताबिक Air India Express A X B one three four four Boeing सात सौ सैंतीस दुबई से कालीकट, कालीकट बोल दो या कोझिकोड बोल दो, आपको मैंने पहले ही कहा था कालीकट आ रहा था। विमान में 190 लोग सवार थे। भारी बारिश के कारण रनवे पर उतरने के बाद विमान फिसल गया और घाटी में गिर गया। वहीं विमान दो हिस्सों में टूट जाता है। एक सौ चौरासी यात्री थे इसमें और छः क्रू मेंबर थे। साथ ही यात्रियों में दस बच्चे भी शामिल थे। सीआईएसएफ के महानिदेशक राजेश रंजन ने बताया कि हमारे कर्मियों ने बचाव कार्य में सहायता की। केरल के मुख्यमंत्री कार्यालय ने बताया कि विमान हादसे को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी ने केरल के सीएम पिनराई पिनराई विजयन, देखिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए केरल के सीएम कौन है, पिनराई विजयन से विजयन से फ़ोन पर बात की है। सीएम ने पीएम को बताया कि कोझिकोड और मलप्पुरम जिला कलेक्टर और आईजी अशोक यादव सहित अधिकारियों की टीम हवाई अड्डे पर पहुंची है और बचाव अभियान चलाया जा रहा है। तो यह संक्षिप्त हमने टिप्पणी की। अब आप हमारा जो पूछा गया प्रश्न है उसका आंसर दे पाओगे। पह, पहला प्रश्न जो हमने पूछा था, हाल ही में 7 अगस्त 2020 को विमान हादसा कहाँ हुआ है? तो ऑप्शन नंबर बी सही है, केरल में। चलिए आगे प्रश्न आपसे पूछ लेते हैं, इसी लेख पर आधारित प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा और आंसर दीजिएगा। एमसीक्यूज है तो प्रश्न ध्यान से दें, प्रश्न का आंसर ध्यान से दें क्योंकि कथन है, ध्यान से पढ़ोगे तभी आंसर दे पाओगे। सही विकल्प का चुनाव करें। पहला कथन देखिए, हाल ही में 7 अगस्त 2020 को केरल में कोझिकोड एयरपोर्ट पर कोझिकोड एयरपोर्ट पर एयर इंडिया का विमान रनवे पर फिसल जाने के कारण एक बड़ी दुर्घटना का शिकार हो जाता है या शिकार हो गया। तो ये कथन आपका बिल्कुल सही है, अभी हमने पढ़ा है केरल के कोझिकोड की घटना को। सेकंड कथन देखिए, डीजीसीए के मुताबिक Air India Express A X B one three four four Boeing सात सौ सैंतीस दुबई से कालीकट आ रहा था, जो लैंडिंग के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो गया। तो दूसरा कथन भी सही है, दोनों कथन सही है, आपका ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा, दोनों कथन सत्य है। चलिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपसे पूछ लेते हैं, ध्यान से पढ़िएगा और आंसर दीजिएगा। आपके पास कुछ कथन है। पहला प्रश्न देखिए, पहला कथन देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के बॉम्बे स्तर में शुरू किया गया था, जिसे भारत अगस्त आंदोलन के नाम से जाना जाता है। पहला कथन है, विचार करें सही है या गलत है। दूसरा कथन, इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 अगस्त 2020 को नई दिल्ली के राजघाट के पास राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन किया। ये दूसरा कथन है, विचार करें आप। तीसरा कथन, गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह के शताब्दी समारोह के अवसर पर महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देते हुए राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र आरएसके को पहली बार 10 अप्रैल 2017 को प्रधानमंत्री द्वारा घोषित किया गया था। ये तीसरा कथन है। आपको उपरोक्त कथनों में से विचार करके बताना है कौन सा कथन सत्य है। आपको लगता है पहला और तीसरा कथन सत्य है तो ऑप्शन ए लगाएं। आपको लगता है पहला दूसरा कथन सत्य है ऑप्शन बी लगाएं। आपको दूसरा तीसरा कथन सही लग रहा है तो ऑप्शन सी लगाएं, और आपको सारे कथन सही लग रहे हैं तो ऑप्शन डी लगाएं। चलिए हम बता देते हैं। पहला कथन था भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के बॉम्बे स्तर में शुरू किया गया था, जिसे भारत अगस्त आंदोलन के नाम से जाना जाता है। तो यह कथन बिल्कुल सही है।
दूसरा कथन था, इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 अगस्त 2020 को नई दिल्ली में राजघाट के पास राष्ट्रीय स्वच्छता स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन किया है। तो यह भी बिल्कुल सही है। तीसरा जो कथन था, गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह के शताब्दी समारोह के अवसर पर महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देते हुए राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र आरएसके को पहली बार 10 अप्रैल 2017 को प्रधानमंत्री द्वारा घोषित किया गया था। तो यह तीसरा कथन भी बिल्कुल सही है। तीनों कथन सही है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। तो डियर फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक था, आज का 9 अगस्त 2020 की आज की करंट अफेयर्स थी और डेली करंट अफेयर की सीरीज़ के अंदर आज राष्ट्रीय करंट अफेयर को हमने लेके चले और राष्ट्रीय करंट अफेयर के बारे में हमारा मेन टॉपिक जो था, केरल के कोझिकोड एयरपोर्ट पर जो विमान हादसा हुआ है उस पर हमने विस्तृत चर्चा की। डियर फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोनों प्रकार के यूट्यूब चैनल पर आपको इस तरह की करंट अफेयर्स मिलेगा। साथ ही आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, यहाँ आपको एक लिंक मिलेगा जो हमारे ऐप का है। ऐप का नाम है SK गुरुकुलम करंट अफेयर दो दो हज़ार बीस। हमारी वेबसाइट है W W W dot S K गुरुकुलम गुरुकुलम dot com. आप इस वेबसाइट पर जाकर भी हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप में आपको सभी प्रकार की जानकारी मिलेगी। साथ ही आप अपने क्विज दे सकते हैं, यानी अपनी अपने आप को चेक कर सकते हैं कि कितना करंट अफेयर आपका तैयार है।
तो डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन अवश्य दबाएं। बेल आइकन दबाने से आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें, साथ ही अधिक से अधिक शेयर करें और कमेंट के माध्यम से अपने सुझाव अवश्य दें। तो आगे दीजिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट एक अन्य वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।